नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कंचन मिश्रा और आप देख रहे हैं update media 24x7। हम आपको दिखाएंगे हर क्षेत्र से जुड़ी सारी अहम खबरें। तो चलिए उससे पहले रुक करते हैं आज के ताजा खबरों की। इस वक्त की बड़ी खबर, कोविड की तीसरी लहर की आशंका के चलते हाईकोर्ट ने चुनाव आयोग और प्रधानमंत्री से विधानसभा चुनाव टालने का अनुरोध किया। हाईकोर्ट ने कहा, जान है तो जहान है, चुनाव न टाले तो टीवी अखबारों के माध्यम से करें प्रचार। इलाहाबाद हाईकोर्ट से बड़ी खबर आ रही है। हाईकोर्ट ने आज कोरोना के मामले पर सुनवाई करते हुए चुनाव आयोग और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आगामी विधानसभा चुनाव टालने का अनुरोध किया है। हाईकोर्ट ने कहा है कि अगर चुनाव न टाल, टाले जाएं तो कोविड की तीसरी लहर की आशंका और ओमिक्राॅन के बढ़ते मामले को देखते हुए चुनाव का प्रचार टेलीविजन और अखबारों के माध्यम से किया जाए। चुनाव आयोग ने कहा है कि भीड़ वाली चुनावी रैलियां और सभाओं पर रोक लगाएं, लो जाने के लिए कड़े कदम उठाए जाएं। इस मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट द्वारा आज दिए गए निर्णय अनुरोध के संबंध में विस्तृत विवरण की प्रतीक्षा है। राज्य सतर्क रहे, टीकाकरण बढ़ाएं प्रधानमंत्री। इस बीच आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ओमिक्राॅन को लेकर बैठक की और राज्यों से कहा कि वे सावधानी बरतें और सतर्क रहें और टीकाकरण बढ़ाने की दिशा में लगातार कार्य करें और इसमें तेजी लाएं। लखनऊ में चार पॉजिटिव केस मिले। इस बीच आज उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कुल 31 पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जिसमें राजधानी लखनऊ में भी चार पॉजिटिव केस मिले हैं। update media के लिए अजहर हुसैन टीपू की रिपोर्ट।